आपको सिखाने जा रहा हूँ कि हम अपनी होबी यानि अपने शोप के बारे में और अपनी ambition यानि महत्वा कांगशा के बारे में कैसे किसी को बताएं ये दोनों ही चीजें अपने परिचय का अभिन्न हिस्सा होती है इंटीग्रल पार्ट होती है और उससे इसे हम अलग नहीं कर सकते पर जब हमसे कोई details फरनिश करने के लिए कहता है हमारे बारे में थोड़ी और जानकारी प्राप्त करना चाहता है तब हम अपनी hobbies और अपनी ambition यानि हमारे बहुष्य के जो उद्धेश हैं जो हमारी महत्वा कांगशा है जो हम बनना चाहते हैं उसके बारे में लोगों को बताते हैं अब चलिए पहले बात करें hobbies की यानि शौक की तो शौक बताते समय हम दो verb forms का इस्तिमाल करते हैं एक है gerund यानि की verb का ing form दूसरा है verb का infinitive form यानि two वाला form तू लगा करके verb का first form लगाना ये कहलाता infinitive और verb के first form में ing लगाना कहलाता चिरंड दरसल जितनी भी hobbies होती है वो सब किसी न किसी गतिविदी का नाम होती है और नाम यानि नाउन और नाउन बनाने के लिए हम verb को ing form में convert कर देते हैं जैसे की हमने कहा cooking अब cooking एक गतिविदी का नाम है एक शौक का नाम इसी तरह से हमने कहा playing अब playing के साथ आप game जोड़तीजे playing cricket, playing football अब ये हुआ noun यानि हम कहना चाहरे हैं मेरा शौक क्रिकेट खेल तो अंग्रेजी में हम कहेंगे my hobby is playing cricket दूसरा तरीका हो सकता है I like playing cricket या I like to play cricket तो to play जब हम बोलते हैं तो वो infinitive form हुआ और जब हम playing cricket बोलते तो जीरन form हुआ और इन दोनों तरीकों से ही हम अकसर अपनी hobby के बारे में बताते हैं एक और तीसरा तरीका है जब hobby का कोई particular नाम होता है जैसे photography जैसे calligraphy या जैसे origami अब ये photography या फोटो कीचने का शोक, calligraphy या सुंदर लेखन और origami का मतलब एक जापानी कला जिसमें कागस को मोड़कर उसके खिलोने बगेरा बनाए जाते हैं तो ये जो सभी चीजे हैं इनको अब सीधे रख सकते ह जैसे my hobby is photography या आपको ये कहना जरूरी नहीं है my hobby is taking photographs ये बोलने की जरूरत में आफ सीधा बोलिए my hobby is calligraphy यानि मुझे सुंदर लेखन का शोक है अपने शोक के बारे में बताने के साथ साथ कभी-कभी हमें अपनी ambition के बारे में भी बताना होता है जब लोग हमसे पुछते आप क्या बनना चाहते हैं और अगर आप बड़े हो चुके हैं तो आगे चल कर आपका ultimate target क्या है आपका लक्ष क्या है यानि कि आपकी ambition क्या है मात्वा कांशा क्या है उसके अबारे में बताने के लिए अंग्रेजी में एक सरल तरल तरीका है और वो ये है कहिए I would like to be या I I want to be और उसके साथ a fill up the blank यानि कि आपको उस खाली स्थान को बरना है I want to be a film star में एक फिल्मी सितारा बनना चाहता हूँगा I would like to be a film star में एक फिल्मी सितारा बनना चाहूँगा इसके अलाबा एक प्लेन तरीका हो रहे सीधे कहिए My ambition is to be the Prime Minister of India मुझे भारत का प्रधान मंत्री बनने की माच्वा गांशा है मेरा उद्देश यह है भारत का प्रधान मंत्री बनना अब आपको प्रधान मंत्री बनना हो या पियोन बनना हो आपको मंत्री बनना हो या संत प्रधान मंत्री बनना हो आपकी ambitions बदल सकती है परन्तु उसको बताने का तरीका बहुत सीधा और सरल है कहिए I want to be और वहाँ पर वो महत्वा कंशा रख दीजिए जो आपकी वास्तों में है दरसल अपने बारे में जितनी details आप फरनिश करेंगे जितनी जानकारियां आप को देंगे उतनी ही जानकारियां लोग अपने खुद के बारे में आपको देंगे इसलिए हम ये बात अच्छी तरह समझ लें कि परिच्छा एक बहुत मातोपुन चीज है और उसमें कई चीजें शुमार होती है और उन छोटी छोटी जानकारियों के आदान प्रदान से प परिचे के दोरान हमें लगेगी कुछ प्रशन पूछना और इसको जानकारियां देना वो सब हम अगले वीडियो में सीखेंगे इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया हो तो आप इसे लाइक करें शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर